नमस्कार दोस्तों, आज का दिन भारत के लिए बेहद खुशी का दिन है। टेबल टेनिस के अंदर भारतीय पुरुष टीम और भारतीय महिला टीम ने वर्ल्ड रैंकिंग के आधार पर Paris Olympics 2024 के लिए कोटा प्लेस हासिल कर लिया है। आईटीटीएफ यानी इंटरनेशनल टेबल टेनिस फेडरेशन की आज की अनाउंसमेंट के बाद ये कंफर्म हो गया है कि भारतीय पुरुष टीम और महिला टीम ने Paris Olympics 2024 के लिए क्वालिफाई कर लिया है। भारतीय महिला टीम और पुरुष टीम पहली बार ओलंपिक में क्वालिफाई करने में कामयाब रहे। टेबल टेनिस टीम इवेंट में टोटल 16 टीम भाग लेंगी, जहां भारतीय पुरुष टीम की रैंकिंग 15 है, वहीं भारतीय महिला टीम की रैंकिंग 13 है। इससे पहले भारतीय team world team table tennis championship में कोटा हासिल करने से चूक गई थी। रैंकिंग के आधार पर भारत की दोनों टीमें अब ओलंपिक में खेलते हुए नजर आएंगी। दोनों टीम में कौन-कौन से खिलाड़ी भाग लेंगे, इसकी अथॉरिटी इंडियन ओलंपिक कमेटी के पास है। 2020 में टोक्यो ओलंपिक में भारत ने चार मेंबर की टीम टेबल टेनिस के लिए भेजी थी, जिसमें शरत कमल अचंता, सत्यन गुणशेखरन, सुतीर्था मुखर्जी और मनिका बत्रा ने भाग लिया था। हालांकि भारतीय खिलाड़ी केवल सिंगल और डबल ही खेल पाए थे। भारत टेबल टेनिस में अभी तक ओलंपिक में कोई भी मेडल जीतने में कामयाब नहीं हो पाया है, पर उम्मीद है कि अब की बार भारतीय टीम कुछ अपसाइड डाउन कर सकती है। अब ओलंपिक में क्वालिफाई करने वाले भारतीय खिलाड़ियों का आंकड़ा अट्ठावन हो गया है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। धन्यवाद।